स्वर्ग और नर्ग की कहानी एक बार की बात है गाउं में एक पवित्र व्यक्ति रहता था वो हमेशा स्वर्ग और नर्ग के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता था एक दिन पवित्र व्यक्ति भगवान से मिला जब वो भगवान से मिला तो उसने पूछा प्रभू कि आप मुझे बता सकते हैं कि सुर्ग और नर्ग कैसा है भगवान मुस्कुराए और उसे दूसी दुनिया में ले गए वहाँ वो दो दर्वाजे के सामने खड़े थे भगवान ने उसे जाने के लिए कहा और प्रतीक दर्वाजे की अंदर खुद जाकर देखने के लिए कहा पवित्र वैक्ति ने जाकर पहला दर्वाजा खोला वहाँ उसने एक बड़ी गोल मेज देखी जिसके चारो और लोग बैठे थे मेज के बीच में स्वादिष्ट सूप का एक बड़ा बरतन रखा था वहाँ बैठे सभी लोगों के हातों में बहुत बड़े बड़े चम्मच थे मेज के बीच में स्वादिष्ट सूप के बरतन तक पहुचने के लिए चम्मच काफी लंबे थे लेकिन लंबे चमच के कारण बोजन से भरा चमच लोग मुह में नहीं ले पा रहे थे। लंबे चमच की वज़े से खाना ना खा पाने के कारण वो सभी दुबले पतले और बिमार लग रहे थे। वहां के लोग बहुत दुखी थे। वहां पीडित लोगों के दुख को वहां बैटे सभी लोगों के हाथों में लंबे चम्मच थे लेकिन यहां के लोग सुष्थ थी वो एक दूसरे से बाते कर रहे थे और खाना भी खा रहे थे पवित्र वैक्ती यह देखकर प्रसन हुआ और उस कमरे से बाहरा गया फिर पवित्र वैक्ती ने भगवान के पास गए और कहा मुझे समझ नहीं आया कि दोनों कमरे एक ही जैसे है फिर भी एक कमरा दुख से बरा है और दूसरा सुक से भगवान ने उसे समझाया आपने देखा कि लंबे चम्मच दूसरे को खिलाने के लिए ठीक ठाकी लेकिन खुद को खिलाने के लिए ठीक नहीं है आप जिस कमरे में पहले गए थे वो नर्ग था वहां के लोग लालची और केवल अपने बारे में सोचते हैं दूसरे की मदद नहीं करना चाते जिसके कारण वो अपना पेट नहीं भर पा रहे हैं और दुख जेल रहे हैं और दूसरा कमरा स्वर्ग था ये उन लोगों से भरा है जो एक दूसरे की परवा करते हैं और प्यार करते हैं एक दूसरे को उन लंबे चम्मत से खिलाते हैं जिससे वो स्वस्त और सुखी रहते हैं यदि हम एक दूसरे का समर्थन और देख बाल करें तो हम अपने जीवन को स्वर्ग बना सकते हैं और खुशी से जी सकते हैं नई तो जिन्दगी को नर्ग बनते देर नहीं लगती है